नमस्कार दोस्तों, जय सच्चिदानंद। Concentration improvement workshop part four में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो के स्टार्टिंग में दी हुई लीगल डिस्क्लेमर को ज़रूर पढ़ लीजिए और फिर आगे बढ़िए। Thank you. आज के इस लेक्चर में हम कंसंट्रेशन इम्प्रूव करने के लिए general dos and general don'ts के बारे में बात करेंगे कि हमको क्या जनरली करना चाहिए और क्या जनरली नहीं करना चाहिए। हितेन कोई एक्सपर्ट नहीं है इन सारे फील्ड्स में, किंतु अपने जीवन में जो चीज़ें करके उसका इम्प्रूवमेंट बढ़ा था या जो चीज़ें करके उसका इम्प्रूवमेंट घटा था, जो अपना एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर कर रहा है। ओके, ऑलराइट, चलिए। My name is Hiten Rita Patel and let's go ahead with this video. Okay, अब सबसे पहले कंसंट्रेशन इंप्रूव करने के लिए हमारे स्क्रिप्चर्स में दो बहुत ही महत्वपूर्ण हस्तमुद्राएं कही है। हस्तमुद्राएं यानी बेसिकली मुद्रा साइंस ये कहता है कि हमारे सारे उंगलियों में हमारे सारे तत्व हैं। हमारा जो पूरा शरीर है वह पांच तत्वों से बना है, अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी और जल। और इन हस्तमुद्राओं के एक दूसरे से अमुक प्रकार से छूने से अमुक प्रकार की मुद्राएं बनती है। हितेन का खुद का ये एक्सपीरियंस है कि यह मुद्राएं बहुत लाभदायी है। और आप देखेंगे कि हितेन हर टाइम ये लेक्चर देते के टाइम भी मुद्राओं में ही बैठ के लेक्चर देता है। तो सबसे पहली मुद्रा जो हमारे, हमारी कंसंट्रेशन को, हमारी एकाग्रता को बहुत बढ़ाती है, वह है ज्ञान मुद्रा। हितेन मुद्राओं का एक्सपर्ट नहीं है। अगर आप चाहें तो कोई भी मुद्रा लगाने से पहले मुद्रा एक्सपर्ट से ज़रूर कंसल्ट करें। तो दो किताब है जिसमें ज्ञान मुद्राओं के बारे में और कंसंट्रेशन के बारे में बहुत लिखा गया है। पहली मुद्रा है Mudra and health perspective an Indian approach by Suman Chiplunkar. इस किताब में पेज नंबर 48 पर यह लिखा है, जो लिखा है वह हितेन पढ़ के सुनाता है आपको।
ज्ञान मुद्रा में लिखा है, वायु causes movements and thoughts. वायु मूवमेंट कॉज करता है और विचारों को कॉज करता है। तो जिनके शरीर में वायु बहुत होता है ना, वो बहुत ज़्यादा विचारते हैं, बहुत ज़्यादा विचार करते हैं। तो जब आपका विचार बढ़ता है तो इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं वायु बढ़ रहा है। Agni is related to the brain. Agni is related to the brain. हमारे मस्तिष्क से अग्नि का कनेक्शन है। When the tips of index finger and thumb join together, vayu gets stabilized. जब हमारा थंब का, अंगूठे का और हमारी इंडेक्स फिंगर की टिप एक दूसरे से जुड़ती है तो हमारे शरीर में वायु का संतुलन होता है। Vayu and Agni together control the mind. वायु और अग्नि दोनों मिला के हमारे मन को कंट्रोल करते हैं। That is why this mudra is called Jnana Mudra. और इसी किताब में अगले पेज पेज नंबर 50 पे लिखा है, for students Jnana Mudra is a boon. विद्यार्थियों के लिए ज्ञान मुद्रा बहुत लाभदायी है। This improves memory, develops concentration and improves brain power. यह मुद्रा मेमोरी बढ़ाती है, एकाग्रता कंसंट्रेशन डेवलप करती है एंड इम्प्रूव्स ब्रेन पावर और ब्रेन के पावर को बढ़ाती है। मेंटल डेवलपमेंट is manifold. मानसिक विकास बहुत ज़्यादा होता है। तो यह इस किताब में लिखा है। और दूसरी किताब है Mudra Chikitsa by Osho Siddharth and doctor and Yogacharya doctor Ramesh Puri. यह किताब ओशोधारा ओशोधारा नानक धाम ग्राम मुरथल से पब्लिश की गई है। इस किताब में पेज नंबर 40 पे लिखा गया है ज्ञान मुद्रा के चैप्टर में, एकाग्रता बढ़ने से बुद्धिजीवियों, चिंतकों, शिक्षकों, विद्यार्थियों के लिए लिए अति उत्तम मुद्रा। इसीलिए इस मुद्रा को सरस्वती मुद्रा भी कहा जाता है। पेज नंबर 40 पर लिखा है। तो दोनों किताबों में लिखा है कि ज्ञान मुद्रा स्टूडेंट्स के लिए कितनी बेहतर है, कितना अच्छे से कंसंट्रेशन बढ़ाती है। तो पहले हम ये समझ लें कि ज्ञान मुद्रा कैसे करते हैं। जैसे हितेन करता है वो आपको दिखाएगा, बाकी आप मुद्रा एक्सपर्ट से पूछ सकते हैं या गूगल पे देख सकते हैं। तो आपका जो अंगूठा है और आपकी जो इंडेक्स फिंगर है, इन दोनों के टिप को लगा देना है ऐसे। आप देखते होंगे कई बार जो सारे भगवान के पिक्चर्स आप देखते हैं, बुद्ध स्वामी, भगवान बुद्ध, भगवान महावीर, नानक बाबा, जीसस क्राइस्ट, वो सारे ज्ञान मुद्रा में बैठे रहते हैं या ज्ञान मुद्रा में उनका पिक्चर्स देखते हैं हम। तो ऐसे ज्ञान मुद्रा लगती है और फिर इस मुद्रा को हमको हमारे नीस के हल्के से नीचे, जस्ट नीस के थाइस की ओर, नीस पर हमको ये मुद्रा रख देनी है और बस ऐसे ही आपको बैठे रहना है। यह मुद्रा आप कभी भी कर सकते हैं, आप बैठे हो तभी भी कर सकते हैं, पढ़ाई करते हो तभी भी कर सकते हैं। दोनों हाथ से करो तो बेस्ट है। अगर एक हाथ से आप कुछ लिख रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो दूसरे हाथ से भी आप लगा के बैठ सकते हैं। इवन टीवी देखते देखते या मोबाइल पे गेम्स देखते देखते या वीडियोस देखते देखते भी आप ज्ञान मुद्रा लगा के रख सकते हैं। आ, कोई भी मुद्रा खाने के आधे पौने घंटे तक नहीं करनी चाहिए जब तक आपका खाना पचन हो रहा है। तो ज्ञान मुद्रा आपकी एकाग्रता को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, तो उसे ज़रूर कीजिए। और दूसरी मुद्रा है, वह मुद्रा है हाकिनी मुद्रा। तो अब देखते हैं कि हाकिनी मुद्रा के बारे में मुद्रा एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं। तो यही किताब <coughs> मुद्रा चिकित्सा by Osho Siddharth and Yogacharya doctor Ramnish Puri, इसके पेज 144 में इस मुद्रा के बारे में पूरा विवरण दिया गया है। तो पेज 144 पर यह लिखते हैं कि हाकिनी मुद्रा के बारे में, याददाश्त के लिए यह मुद्रा बहुत लाभदायक है। इससे याददाश्त बढ़ती है। इस क्रिया से मस्तिष्क का दायां भाग प्रभाव में आता है और दाएं भाग में ही याददाश्त की कोशिकाएं रहती है। मुद्रा विद्यार्थियों के लिए बहुत ही लाभदायी, लाभकारी मुद्रा है। इससे नए विचार आते हैं। तो हाकिनी मुद्रा कैसे करेंगे? तो हमारे सारे उंगलियों के टिप्स को एक दूसरे से कनेक्ट कर देंगे। ऐसे ये तो फिर नमस्ते मुद्रा हो गई। ऐसे नमस्ते मुद्रा नहीं, हमारे पाम्स को एक दूसरे से छुआना नहीं है, हमको इस तरह से करना है। या आप अगर बैठे हैं तो आपके पैरों पर इसको आराम से ऐसे करके रख लीजिए। ओके, तो यह दो मुद्राएं हैं। यह दो मुद्राएं कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए अत्यंत लाभदायी है। हितेन अपने खुद के एक्सपीरियंस से बताता है कि ज्ञान मुद्रा जीवन बदल देती है। इतनी बढ़िया मुद्रा है, इतनी बड़ी। हितेन तो क्या करता है, जब ऐसे बैठा रहता है तो ये जो हेयर बैंड है जो हमारी दीदी लोग यूज़ करती है, हितेन उसको बालों में लगाने के बजाय अपनी मुद्राओं पे लगाता है। तो हितेन क्या करता है, ये मुद्रा करता है और इसको लगा के बैठ जाता है। तो फिर वो याद नहीं रखना पड़ता कि हमको ये मुद्राएँ करनी है नहीं करनी है, बस इसको लगा के आप बैठ गए। अब हितेन आराम से किताबें पढ़ता है, अब हितेन आराम से वीडियोस देखता है, जो भी है। तो ये जो हेयर बैंड्स है, ये हेयर बैंड्स ऐसे हाथ पे लगा के बैठ जाता है, जब भी करता है तो ऐसे करके बैठ जाता है। और रात को जब सोता है तो रात को क्या करता है हितेन, ज्ञान मुद्रा लगाता है और ये जो मेडिकल टेप आती है, पेपर की मेडिकल टेप, मल्टीपोर्स टेप शायद जिसे कहते हैं, उसको ऐसे इसके ऊपर लपेट के सो जाता है। हल्का सा लपेटता है, ज़्यादा तेज़ नहीं लपेटता, नहीं तो फिर खून में ऑब्स्ट्रक्शन आ सकते हैं। तो हल्का सा उसको लपेट के रात भर सो जाता है। इतनी गहरी नींद आती है कि पूछिए मत। सुबह जब उठता है तो एकदम माइंड फ्रेश होके उठता है। तो आप इसको भी कर सकते हैं। तो यह दो मुद्राएँ आपके कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए अत्यंत लाभदायक मुद्राएँ हैं, तो ज़रूर करें, इससे आपको डेफिनेटली हेल्प होगा। अब दूसरी एक्सरसाइज जो हितेन करता है वह है फ्लिप फ्लॉप एक्सरसाइज। इसके नाम हितेन ने रखा है फ्लिप फ्लॉप एक्सरसाइज। चलिए देखते हैं कि यह मुद्रा सॉरी यह <laughs> एक्सरसाइज हितेन कैसे करता है। ओके, नमस्कार दोस्तों, यह टेक्निक जो अभी आपको हितेन दिखाने जा रहा है, इस टेक्निक से आपका फोकस बहुत इंप्रूव होता है। हितेन जब से 9 साल का था तब से ये टेक्निक बहुत रेगुलरली करता है। बेसिकली ये टेक्निक में क्या है, ये टेक्निक से आपका माइंड बहुत फोकस हो जाता है। तो इसमें क्या करना है कि पहले आपको अपने नीज के ऊपर, अपने घुटनों के ऊपर टैप करना है और उसके बाद राइट हैंड से आपको नाक पकड़ना है और लेफ्ट हैंड से आपको कान की बूट, कान का निचला हिस्सा पकड़ना है। फिर आपको दोबारा टैप करना है और राइट हैंड से नाक पकड़ना है और लेफ्ट हैंड से कान की बूट, कान का नीचे का हिस्सा पकड़ना है। तो इस तरह से करेंगे हम।
जब हम शुरू करेंगे तो हमसे नहीं हो पाएगा, तो इसको हम पहले आँख बंद करके करेंगे। आँख बंद करके करने से फोकस करने में इंप्रूवमेंट आएगा, तो ऐसे करेंगे। और जैसे जैसे आपकी एक्सपर्टाइज बढ़ती जाएगी वैसे वैसे फिर आप इसको आँख खोलकर करिए। आँख खोल के करने से और ज्यादा डिफिकल्ट होगा। जब आप आँख खोल के करेंगे तो यह एक्टिविटी और ज्यादा डिफिकल्ट होगी, आपके माइंड को और ज्यादा फोकस करना पड़ेगा। और जैसे जैसे आपकी एक्सपर्टाइज बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आप स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। आप देखना चाहेंगे कितनी स्पीड से कर सकते हैं हम, देखिए फास्ट और फास्ट। ओके, यह एक्सरसाइज आपके फोकस को बहुत अच्छे से बढ़ा देगी। So please do it, it will be wonderful for you. Thank you. जय सच्चिदानंद। देखिए आपने फ्लिप फ्लॉप एक्सरसाइज कितना अच्छे से हितेन फट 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 करके करता है, और नौ साल की उम्र का था तब से ये करता है। इसके लिए हितेन का फोकस रिटेंशन बहुत अच्छा है बचपन से ही। ओके, अगली एक्सरसाइज यह एक गेम है। हितेन की साली साहिबा पूजा आंटी ने ये गेम्स बहुत खिलाती थी बच्चों को, और हितेन ने यह गेम में से कंसंट्रेशन बढ़ाने की, फोकस बढ़ाने की, रिटेंशन बढ़ाने की टेक्निक डेवलप कर दी है। तो आप दो नाम सोच लीजिए, जो भी दो नाम आप रखना चाहें, आपके दोस्तों का नाम रखिए या आपके मम्मी पापा का नाम रखिए या जो भी नाम है। आज की इस गेम के लिए हम दो नाम चूज़ करते हैं। एक नाम चूज़ करते हैं यक्ष और दूसरा नाम चूज़ करते हैं राजवी। ओके, तो क्या करेंगे, हम काउंटिंग करेंगे, लेकिन जब भी डिजिट थ्री आएगा, नंबर थ्री आएगा, तो हम थ्री नहीं बोलेंगे, हम यक्ष बोलेंगे। और जब भी नंबर सेवन आएगा तो हम नंबर सेवन नहीं बोलेंगे, हम राजवी बोलेंगे। तो जैसे वन टू से आप चालू करेंगे तो one two Yaksh, four five six Rajvi, eight nine ten eleven, twelve, one यक्ष, fourteen, fifteen, sixteen, one Rajvi, eighteen, nineteen. तो इस तरह से हम ये गेम खेलेंगे। अब मज़ा कब आएगा? जब आप थर्टी वन, थर्टी टू करेंगे तो थ्री यानी आपको यक्ष बोलना है, तो आप थर्टी वन को कैसे बोलेंगे? यक्ष वन, यक्ष टू, यक्ष थ्री, यक्ष फोर, यक्ष फाइव, यक्ष सिक्स, यक्ष राजवी, यक्ष एट, फोर्टी। और एक डिजिट आप, एक नंबर आप बोलेंगे, एक नंबर आप क्या फ्रेंड बोलेगा। यानी आप अगर ये चार पांच फ्रेंडों में खेलेंगे ना ये गेम तो बहुत मज़ा आएगा। आप वन बोलेंगे तो आपका फ्रेंड टू बोलेगा, तो तीसरा फ्रेंड जिसका नाम नंबर आएगा वो यक्ष बोलेगा, चौथा फिर चार बोलेगा, पाँच, छः, राजवी, ऐसे एक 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 नंबर से आपको इसको एक्सटेंड, एक नंबर आप बोलेंगे, एक नंबर आपके फ्रेंड्स बोलेंगे। मज़ा तब आएगा जब यह 111, 112, फिर 113 नहीं बोल सकते आप, तो आप क्या बोलेंगे? वन वन यक्ष। या 117 नहीं बोल सकते आप, कैसे बोलेंगे? वन वन सेवन। अब मज़ा आएगा जब आप 131 बोलेंगे, तो 131 का जब शुरू होगा तो आप ऐसे बोलेंगे वन यक्ष वन, वन यक्ष टू, वन यक्ष यक्ष, वन यक्ष फोर, वन यक्ष फाइव, वन यक्ष सिक्स, वन यक्ष राजवी, वन यक्ष एट। ये गेम खेलेगा यार। आप ये मोबाइल की सब गेम्स खेलते हैं, उससे अच्छा ये गेम्स खेलिए ना, इसमें इतना हंसी आएगा, इतना आनंद आएगा, प्लस आपका माइंड भी डेवलप होगा। तो सारी गेम्स खेलिए, तो इस तरह से इस गेम को खेलिए। आप इस गेम को आधा घंटा, पौना घंटा, एक घंटा, दो घंटा एकदम आराम से खेल सकते हैं और इतना मज़ा आता है, इतना आनंद आता है कि आप पूछिए मत। जैसे किसी ने मिस्टेक कर दिया, he is out of the game, out of the game. फिर जितने बचे हैं उस, उसमें आप इस गेम को खेलिए। तो यह फ्लिप फ्लॉप एक्सरसाइज तो हमने देख ली। यह गेम्स को हमारी जो साली साहिबा है वह इस गेम को लल्ली पप्पी गेम बोलती है, तो हम भी इसको लल्ली पप्पी गेम ही बोलेंगे। नाम आप अपनी चॉइस का करिए, आप नाम लल्ली पप्पी भी रख सकते हैं, यक्ष राजवी भी रख सकते हैं, आपको जो भी नाम रखना है, तन्मय क्षितिज भी रख सकते हैं, लेकिन दो नाम, एक नाम डिजिट थ्री के लिए और एक नाम डिजिट सेवन के लिए। ओके, तो ये सारी एक्सरसाइजेस से आपकी रिटेंशन कैपेसिटी बहुत इंप्रूव होगी।
और अब आपको एक नया, एक एक नई चीज़ बताता हूँ, एक नया प्राणायाम बताता हूँ, जो है अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम आपके माइंड को कूल डाउन करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और अनुलोम प्राणायाम, अनु, अनुलो, अनुलोम विलोम प्राणायाम करने से आपका रिकॉल बहुत इम्प्रूव हो सकता है। अगेन फिर से कहूँगा, हितेन योगा एक्सपर्ट नहीं है तो किसी अच्छे योगा टीचर को पूछिए और उनके मार्गदर्शन से ही अनुलोम विलोम प्राणायाम करिए। हितेन दिखाएगा वह कैसे करता है। Need not be the right way और the best way to do it. तो अनुलोम विलोम प्राणायाम में हम हमारा अंगूठा और हमारी मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर को यूज़ करते हैं। अंगूठे से अब हमारा राइट नॉस्ट्रियल बंद करते हैं और मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर से हम हमारा लेफ्ट नॉस्ट्रियल बंद करते हैं। तो आप कैसे शुरू करते हैं? शुरुआत में हम लेफ्ट नॉस्ट्रियल से ब्रीदिंग करेंगे तो राइट नॉस्ट्रियल को बंद करेंगे, तो एक नॉस्ट्रियल से ब्रीद इन करेंगे, बंद, फिर राइट नॉस्ट्रियल से छोड़ेंगे, फिर राइट नॉस्ट्रियल से दोबारा ब्रीद इन करेंगे, बंद करेंगे और लेफ्ट नॉस्ट्रियल से छोड़ेंगे। तो इस तरह से जनरली करेंगे। जहाँ से हितेन ने योगा सीखा था वो टीचर ने यह बताया था कि यह अनुलोम विलोम प्राणायाम बहुत ही सहजता से, बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही जेंटल वे से करना है। जब आप ब्रीद इन लेते हैं तो कोई आवाज़ नहीं आना चाहिए, या जब आप ब्रीद आउट करते हैं तभी भी कोई भी आवाज़ नहीं आना चाहिए। It should be absolutely silent. तो अनुलोम विलोम प्राणायाम करने से आपका रिकॉल बहुत बढ़िया हो जाता है। हितेन ने यह आजमाया हुआ है, अपना एक्सपीरियंस से बोलता है कि जब भी हितेन का माइंड डिस्टर्ब्ड होता है तब हितेन यह अनुलोम विलोम प्राणायाम करता है, दो मिनट तीन मिनट, और उसका माइंड एकदम शांत, रिलैक्स्ड, पीसफुल हो जाता है। ओके दोस्तों, तो यह सारी टेक्निक से General dos and general don't से हम हमारा कंसंट्रेशन को बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। बहुत ही स्वाभाविक रूल है कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए। रात को अच्छी नींद लीजिए, रात को जल्दी सोइए, सुबह जल्दी उठिए, खाना सात्विक खाइए, दाल, सब्ज़ी, रोटी, चावल, नॉर्मल जो हम खाना खाते हैं वो खाइए। हो सके उतना तला हुआ खाना कम खाइए। मैदा जैसे पिज़्ज़ा, पास्ता, नूडल्स जिसमें मैं जो मैदा से बनी हुई चीज़ें हैं उसको कम खा खाइए। एरेटेड ड्रिंक्स यानी जो मार्केट में कोल्ड ड्रिंक्स मिलते हैं उसको ना खाइए, क्योंकि यह सारी चीज़ें हमारे माइंड को डिस्टर्ब करती हैं, हमारे अग्नि और वायु में इम्बैलेंस करती है। तो ये सारी चीज़ें खाने के लिए अवॉइड करिए। तो this was the general dos and don'ts of concentration improvement workshop. I hope this video was useful to you. Please use it and you will be greatly benefited. Jai Sachidanand. Have a wonderful concentration experience. Thank you.